नमस्कार मित्रों, जैसा कि हमने बात की थी कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन एवं पॉलिटी स्टार्ट करना है, तो उसका पहला टॉपिक है कि जिसे हम देश कहते हैं या राष्ट्र कहते हैं या कंट्री कहते हैं या नेशन कहते हैं या राज्य की स्टेट कहते हैं, वो है क्या। तो हमें ये समझने की ज़रूरत है कि ये जो वर्तमान में हमारा जो ये भूभाग हमें दिखाई देता है कि ये कुछ इस प्रकार का जो हमें इंडिया दिखाई देता है, ये ज़मीन है, क्या ये ज़मीन, ये भूमि, दूसरा इसमें रहने वाली जनता, इसमें रहने वाली जनता, और जनता को चलाने के लिए चाहिए सरकार, और सरकार के पास क्या होनी चाहिए? पावर, संप्रभुता, संप्रभुता। ये चार चीजें यदि नहीं होंगी तो कोई भी देश, राष्ट्र या कंट्री या देश स्वतंत्र देश नहीं कहला सकता। उसके पास अपनी एक भूमि रहनी चाहिए, होनी चाहिए, जिस भूमि पर वो लोग रहेंगे जो उस देश के हिस्से हैं। भूमि और जनता होनी चाहिए। अब जनता में क्या होता है, जनता को में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए, क्राइम को रोकने के लिए, किसी भी प्रकार की अवांछनीय घटना को रोकने के लिए, और साथ ही साथ इस जनता की और इस भूमि की विदेशी ताकतों से रक्षा करने के लिए हमें क्या चाहिए? एक सरकार चाहिए, एक गवर्नमेंट बॉडी चाहिए। गवर्नमेंट क्या होती है? एक body of people, body of people, एक लोगों की, लोगों का क्या होता है? ग्रुप होता है। जनता का क्या हो, लोगों का क्या होता है? एक ग्रुप होता है जो बाकी सारी जनता को और भूमि को सही रास्ता दिखाने का कार्य करते हैं, राइट डायरेक्शन, राइट पाथ दिखाने का कार्य करते हैं। तो ये क्या होती है? सरकार। अब सरकार के पास क्या होनी चाहिए? पावर। जैसे कि हमारे पा ऊपर पहले ब्रिटिश लोगों की हुकूमत थी, तो क्या हमारी सरकार संप्रभु थी? नहीं थी। वह ब्रिटिश लोगों के हित में कार्य करती थी और ब्रिटिश सरकार की मनमानी के अनुसार कार्य होता था। सो यह एक संप्रभु सरकार नहीं थी, इसके पास कोई पावर नहीं थी। परंतु वर्तमान में जो सरकार है उसके पास क्या है? पूरी पावर है। और पूरी वो पावर किसकी है? जनता की, जो जनता सरकार को देती है ताकि सरकार जनता के भले के लिए कार्य कर सके। तो इस तरह से किसी भी देश, राष्ट्र, नेशन या स्टेट के चार अंग हम कह सकते हैं: भूमि, जनता, सरकार और संप्रभुता। भूमि, जनता, सरकार और संप्रभुता, ये चार अंग उसमें होने चाहिए। बिना इन चार चीजों के कोई भी व्यवस्था, कोई भी देश कार्य नहीं कर सकता।
ये यहाँ पर हुए हमारे किसी भी देश के चार अंग। अगले टॉपिक में हम समझेंगे कि संविधान क्या होता है। धन्यवाद। सब धन्यवाद। Subscribe the channel, hit the bell icon and like the video.